अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, आज की हमारी रेसिपी है कबाब की और आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी मछली के कबाब बनाने की रेसिपी जो कि बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो रेसिपी को आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं फ्रेंड्स तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए हम कबाब बनाने के लिए INGREDIENTS देख लेते हैं। हमने यहाँ 350 ग्राम्स Fish लिया है, इसको हमने नमक डालकर बॉईल कर लिया है और इसको हमने श्रेड कर लिया है। अब हम इसमें एक बॉइल्ड किया हुआ मैश्ड आलू डालेंगे। अब डालेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, थोड़ा सा नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। 1 टीस्पून हरी मिर्च का पेस्ट डालेंगे। हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर डालेंगे। 1 टीस्पून Fish masala powder डालेंगे। 1/4 टीस्पून Soya sauce डालेंगे और 2 टेबलस्पून Bread crumbs डालेंगे। इन तमाम INGREDIENTS को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद हम कबाबों को शेप दे देते हैं। कबाब का मिक्सचर बनकर तैयार हो चुका है। अब हम छोटे-छोटे साइज़ के कबाब बनाते जाएंगे। हाथों पे हमने थोड़ा सा ऑयल लगा लिया है और ऑयल लगाने के बाद हम कबाबों को शेप देंगे। तो ये है हमारे कबाबों का साइज़। अब हम इसे Bread क्रम्ब से कोट कर लेंगे। इस तरह आप इसे कोट कर लें और इसे आप एक ट्रे में निकाल लें। तमाम कबाब को हम इसी तरह शेप देते हुए बना लेंगे। इस तरह आप छोटे-छोटे बॉल्स करके इसे बना लें। हाथों पे आप हल्का सा ऑयल लगा लें। इस तरह शेप देते हुए आप सारे Kababs बना लें। आप चाहें तो इन कबाबों को अपने मनपसंद शेप दे सकते हैं। अब हम इसे Bread क्रम्स में रोल कर लेंगे। इस तरह आप सारे Kababs बना लें।
ये देखें, हमने सारे कबाब बना लिए हैं। अब हम इन कबाबों को एक घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे सेट होने के लिए। एक घंटा हो चुका है इन कबाबों को चिल्ड किए हुए। अब हम आगे का प्रोसेस करेंगे। हमने यहाँ एक अंडा लिया है, इसमें हमने थोड़ी सी काली मिर्च और थोड़ा सा नमक डाला है और इसे अच्छे से बीट कर लिया है। अब हम इन कबाबों को इसमें डिप करेंगे और अंडे के साथ इसे अच्छे से कोट कर लेंगे। आप एक फोक की मदद से सारे कबाबों को अच्छे से कोट कर लें। अब हम सारे कबाबों को इसी तरह अंडे के साथ कोट कर लेंगे और मीडियम गरम तेल में इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो एक एक करके हम कबाबों को स्पेस देते हुए डालते चले जाएंगे। तेल ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। अब 30 सेकंड के बाद इसे हम फ्लिप कर लेंगे। देखिए इसका अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है। कबाब अंदर से अच्छे से कुक हो चुके हैं। देखिए इसका अच्छा सा कलर भी आ चुका है और ये क्रिस्पी भी लग रहे हैं। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। तमाम कबाबों को आप इसी तरह मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लें। तो ये थी फ्रेंड्स हमारी आज की रेसिपी फ़िश के कबाब की। इसको आप सर्व करें चटनी के साथ। साइड डिश के तौर पर इसे आप बना सकते हैं दावतों में। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कीजिए। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। रेसिपीज़ मेरी पसंद आती हैं तो इसको बनाएं, शेयर कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपसे कैसे बनती हैं। और भी नई नई रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल के साथ बने रहिए फ्रेंड्स। तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching my video. तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।